So hey guys welcome back to a new video. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको स्मार्ट गागा का एक ऐसा वर्जन देने वाला हूं जिसमें आप फ्री फायर गेम को इजीली अपने लो एंड पीसी में प्ले कर सकते हो। इसमें आपको कोई भी एरर वगैरह या फिर डाउनलोड फेल्ड एरर वगैरह नहीं आएगा, आप जो इसमें इजीली गेम को प्ले कर पाओगे। इस वीडियो में मैं आपको जो स्मार्ट गागा का एक new version Garena smart emulator देने वाला हूँ जो कि आपके लो एंड पीसी में इजीली चल जाएगा और आप जो इसमें इजीली फ्री फायर गेम को प्ले कर पाओगे। जैसे कि आपको पता होगा कि स्मार्ट गागा के काफी सारे वर्जन है जिसमें जो फ्री फायर का न्यू अपडेट प्ले नहीं हो रहा है, उसमें जो यहाँ पर ये डाउनलोड फेल्ड एरर शो कर रहा है या फिर किसी किसी के में जो यहाँ पर क्रैश प्रॉब्लम आ रहा है। बट आप जो स्मार्ट गागा का इस वाले वर्जन में गेम को प्ले करोगे तो इसमें जो इजीली गेम चल जाएगा, इसमें आपको कोई भी एरर वगैरह नहीं आएगा। तो इस वीडियो में मैं आपको लाइव प्रूफ के साथ जो इस एमुलेटर में गरेना स्मार्ट एमुलेटर में फ्री फायर गेम को इंस्टॉल करके भी दिखाऊंगा और इसमें जो गेम को भी प्ले करके भी दिखाने वाला हूँ। तो आप जो वीडियो को लास्ट तक देखना, आप वीडियो को स्किप मत करना। तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपने क्या करना है कि डिस्क्रिप्शन में मैं आपको इस एमुलेटर का लिंक दे दूंगा, आप जो सिंपली वहां से जा करके इसे डाउनलोड कर लेना। Now download कर लेने के बाद क्या करना है कि एक जिप फाइल होगी तो आप जो इसे अनजिप कर लेना। तो मैं जो यहाँ पर डेस्कटॉप पर इसे अनजिप कर लेता हूँ, आप जो इसे डेस्कटॉप पर अनजिप कर लेना। Now extract कर लेने के बाद यहाँ पर जो ये गरेना स्मार्ट नाम का एक फोल्डर आ जाएगा, आपको सिंपली इस फोल्डर को ओपन कर लेना है। Then उसके बाद अब आप जो यहाँ पर प्रोजेक्ट टाइटन वाले फोल्डर में जाना और यहाँ पर आपको इंजन फोल्डर मिल जाएगा, आप इसको ओपन कर लेना। उसके बाद आपको यहाँ पर नीचे की साइड आना है तो यहाँ पर आपको जो ये गरेना स्मार्ट नाम का एक शॉर्टकट मिल जाएगा। आपको सिंपली क्या करना है कि डेस्कटॉप पर जो इसका एक शॉर्टकट क्रिएट कर लेना है। तो यहाँ पर जो ये इसका शॉर्टकट आ जाएगा। नाउ अब आपको क्या करना है कि आपको जो यहाँ से एमुलेटर को लॉन्च कर लेना है। तो यहाँ पर अभी आप देखोगे यहाँ पर जो है एमुलेटर लॉन्च हो जाएगा। एंड अभी आप देख सकते हो कि यहाँ पर जो है एमुलेटर ओपन हो चुका है। नाउ अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको जो पहले इसमें सेटिंग क्या करना है। तो अगर आपके पास लो एंड पीसी है तो आप क्या करना है कि सेटिंग को ओपन करना और यहाँ पर एडवांस वाले ऑप्शन में आ जाना। एंड अब आप क्या करना है कि यहाँ पर आपको रेजोल्यूशन का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आप जो यहाँ पर अपने पीसी के हिसाब से कोई भी एक रेजोल्यूशन रख सकते हो, या फिर अगर आपके पास लो एंड पीसी है तो आप यहाँ पर कस्टमाइज पर जाना और यहाँ पर आप nine hundred into six hundred resolution रख लेना। उसके बाद सीपीयू कोर में अगर आपके पीसी में टू कोर है तो आप यहाँ पर वन कोर सेलेक्ट कर लेना। Then RAM में आपको सिंपली क्या करना है कि यहाँ पर आपको दो जीबी रैम को सेलेक्ट कर लेना है। एंड रेंडरिंग मोड में आपको सिंपली इसे डेस्कटॉप पर रहने देना है। Then उसके बाद सेव पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको इसे रीस्टार्ट कर लेना है ताकि यहाँ पर जो भी सेटिंग आपने की थी वो जो अप्लाई हो जाए। तो ओके, यहाँ पर जो ये एमुलेटर रीस्टार्ट हो चुका है। तो अभी मैं क्या करता हूँ कि आपको सबसे पहले इसका एंड्रॉइड वर्जन चेक करा देता हूँ। तो इसके लिए आप सेटिंग में जाना एंड यहाँ पर अबाउट फोन में जाना एंड उसके बाद आप यहाँ पर देखोगे यहाँ पर आपको जो एंड्रॉइड वर्जन 4.4.2 देखने को मिल जाता है, जो कि लो एंड पीसी के लिए एकदम बेस्ट है। एंड इसमें मैं जो यहाँ पर आपको जो फ्री फायर गेम को भी प्ले करके दिखाने वाला हूँ। तो अब मैं क्या करूंगा कि आपको जो इसमें फ्री फायर गेम को इंस्टॉल करके दिखा देता हूँ। तो इसके लिए आप क्या करना है कि मैं आपको फ्री फायर गेम के एपीके फाइल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जो सिंपली वहां से जाकर के इसे डाउनलोड कर लेना। Now download कर लेने के बाद अब आप क्या करना है कि आप जो सिंपली इस वाले एपीके फाइल को यहाँ पर ड्रैग एंड ड्रॉप कर देना, तो यहाँ पर जो एपीके फाइल इंस्टॉल होने लग जाएगा। सो जैसे कि आप देख सकते हो कि यहाँ पर जो है एपीके फाइल इंस्टॉल हो चुका है। नाउ अब मैं आपको क्या करता हूँ कि आपको जो यहाँ पर गेम को ओपन करके दिखा देता हूँ। तो जैसे ही आप यहाँ पर गेम को ओपन करोगे तो यहाँ पर जो है इजीली गेम ओपन हो जाएगा। इसमें आपको जो कोई भी डाउनलोड फेल्ड एरर वगैरह नहीं आएगा। तो यहाँ पर ये थोड़ा सा लोडिंग लेगा। तो आपको क्या करना है कि आपको यहाँ पर वेट करना है, गेम को कट नहीं करना है। यहाँ पर जो है गेम ओपन हो जाएगा। सो जैसे कि आप देख सकते हो कि यहाँ पर जो है गेम ओपन हो चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर जो है लोडिंग लेने लग गया है। तो चलिए फिर जब तक यहाँ पर ये गेम ओपन हो रहा है तब तक अगर आप वीडियो में नए आए हो तो वीडियो को लाइक कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर जो है गेम ओपन हो चुका है। नाउ अब आप जो यहाँ पर अपनी आईडी से जो है यहाँ पर गेम को ओपन कर लेना, तो यहाँ पर जो गेम ओपन हो जाएगा। एंड अगर आप यहाँ पर फेसबुक से इसे लॉगिन करोगे तो यहाँ पर आपको जो ये कुछ इस प्रकार का एरर शो करेगा। तो इस एरर को कैसे सोल्व करते हैं इसके लिए मैंने अलग से एक वीडियो बना रखी है, आप जो इस वीडियो को देख सकते हो। तो चलिए फिर फिलहाल के लिए अभी मैं जो यहाँ पर गेस्ट अकाउंट से इसे ओपन कर लेता हूँ। सो जैसे कि आप देख सकते हो कि यहाँ पर जो है हमारा एक गेम ओपन हो चुका है। एंड अब आप जो इसमें इजीली गेम को प्ले कर सकते हो। यहाँ पर आपको जो इसकी परफेक्ट की मैपिंग वगैरह मिल जाती है, आप जो यहाँ पर अपने हिसाब से की मैपिंग कर लीजिएगा ना। उसके बाद अब आप जो इसमें इजीली गेम को प्ले कर सकते हो। यहाँ पर आपको कोई भी एरर वगैरह देखने को नहीं मिलेगा। तो चलिए फिर फिलहाल के लिए बस इतना ही। अब अगर आपको फिर भी इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन पूछना हो तो आप जो मुझसे कमेंट में पूछ सकते हो। तो चलिए अब अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। चलिए अब मैं आपको मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।